नमस्कार, haryana news के खास कार्यक्रम चौक से 24 का exitpoll में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ हितेंद्र। अब हम पहुंचे हैं गुरुग्राम विधानसभा क्षेत्र के सबसे बड़े गांव वजीराबाद में। वजीराबाद में यहां पर लोगों से जानेंगे कि क्या कुछ उनकी क्षेत्र की समस्याएं हैं और क्या कुछ यहां पर चुनाव को लेकर के माहौल फिलहाल बना हुआ है। नाम क्या है आपका?
नाम मेरा मुनेश है।
मुनीष।
हाँ जी।
अच्छा, आपको क्या लगता है 2024 में कैसा माहौल है चुनाव का यहाँ?
बीजेपी का है, क्लियर है बीजेपी।
बीजेपी का है। अच्छा, केंद्र में आ, मोदी जी अच्छे लगते हैं आपको?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, गरीबों गरीबों के लिए काम कर रहे हैं, लोगों की भलाई के लिए काम कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, देश का विकास हो सके नाम कर रहे हैं।
हम्म
अभी चंद्रयान पे भी उनकी इच्छा थी, उसके अनुसार काम हुआ है, इससे लोगों में जागरूकता आई है और अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं मोदी जी, तो एक बार फिर से मोदी जी प्रधानमंत्री बने, आप ऐसा चाहते हैं?
हाँ, चाहते हो बने, हम बने, हम तो चाहते हो बने दोबारा और देश को अग्रसर करें।
अच्छा, विपक्ष की तरफ से जो गठबंधन बनाया गया इंडिया नाम से, उस पर क्या कहेंगे आप?
वो तो बिखरा हुआ है, उसमें कुछ है नहीं, ये कुछ नहीं है उसमें, उसमें तो आ, सिस्टम ही ख़राब है, सीटों की लड़ाई होने वाली है।
उसमें कुछ दम नहीं है।
अगर मान लो अब बन जाएंगे फिर विधानसभा लड़ेंगे और जीत तो सकते ही नहीं, जीतने की उम्मीद तो है नहीं। और ये तो दो सौ सीटों के लिए लड़ रहे हैं और मोदी जी चार सौ सीटों के लिए लड़ रहे हैं। ये डिफरेंट आप समझते हो कि वो दो सौ की लड़ रहे हैं, वो चार सौ के लिए लड़ रहे हैं।
अच्छा, अ, अ, प्रदेश में सरकार है बीजेपी की, मुख्यमंत्री मनोहर लाल, क्या लग रहा है प्रदेश में सरकार एक बार फिर से बनेगी?
हम चाहते हैं बीजेपी आए दोबारा, मनोहर लाल अच्छे काम कर रहे हैं, अच्छे काम करें, अच्छा काम कर रहे हैं, सबके मतलब सबको साथ लेके चल रहे हैं, ये अच्छा काम कर रहे हैं, हम चाहते हैं ये हो।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, यहाँ सांसद और विधायक के बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, विधायक जी अच्छे हैं, वो आते हैं और सुनते हैं, उनको फ़ोन करो तो आ, काम होता है, एक फ़ोन पे ही सारा काम होता है। सांसद बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं और हमारे पार्षद भी बहुत अच्छे हैं।
सांसद भी अच्छे हैं, अच्छा, यहाँ क्षेत्र में विकास कार्य कौन से ऐसे हैं जो होने चाहिए?
मेन समस्या है कूड़े की, कूड़े का कोई समाधान नहीं है। गाड़ी कूड़े की दो दिन में आती है, पार्क थोड़ा डेवलप हुए हैं, पिछले एक साल से चुनाव नहीं हुए, पार्क इसलिए थोड़े गंदे हो रखे हैं। मेन समस्या कूड़े की है।
नाम क्या है आपका?
बबलू है जी।
बबलू।
यस
अच्छा बबलू जी, आपको क्या लग रहा है साल 2024 में जब चुनाव होंगे, अभी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, तो अगली बार किसे देखना चाह रहे हो आप?
जी। सर, मोदी के अलावा कोई दूसरा चेहरा देखना ही नहीं चाहते हम, बिल्कुल नहीं।
देखना ही नहीं चाहते। अच्छा, विपक्ष तो कह रहा है कि इंडिया गठबंधन बनाया, कहते मोदी जी को हटाना है।
स्टेट में कोई भी आ जाए, जैसे haryana है हमारा स्टेट, इसमें चाहे कोई भी आ जाए, पर सेंटर में हमें मोदी चाहिए।
अच्छा, haryana में भी दो बार से बीजेपी की सरकार बन रही है, तो इस बार किसमें मुकाबला लग रहा है?
अब मुकाबले की तो अभी तो क्या कह सकते हैं, अभी तो कुछ तैयारियां भी नहीं है ऐसी, उस वो तो उसी टाइम अच्छे से बता पाएंगे।
हाँ। अच्छा, अभी जो यहाँ के सांसद हैं, विधायक हैं, वो आते जाते हैं यहाँ आसपास या नहीं?
हाँ, आते जाते तो हैं पर उतना ध्यान नहीं दे रहे हैं। देखिए हमारे यहाँ नालियों की टाइम से कोई सफाई नहीं होती। ये जो पार्षद होते हैं उन उनका बिल्कुल लापरवाह हो रहे हैं वो।
अच्छा, ये यहाँ की क्षेत्र की समस्याएं हैं कि यहाँ साफ सफाई नहीं होती, पानी भर जाता है बारिश
जहाँ हम रहते हैं बारिश में बहुत ज़्यादा यहाँ से वहाँ तक बाइक बाइक पे बैठ के नहीं निकल सकते।
में। नाम क्या है जी आपका?
मेरा संतोष।
संतोष।
हाँ।
अच्छा संतोष जी, ये बताओ आपके क्षेत्र में समस्याएं क्या क्या हैं?
समस्या ये ये देख लो कि पानी भर जाए इतना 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 हो जाए।
हम्म।
ये हाँ हाँ बारिश होती है।
अच्छा, जब बारिश होती है तो वो अ, पानी की निकासी की समस्या है।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, अगले साल चुनाव होंगे केंद्र में, अभी प्रधानमंत्री मोदी हैं, तो आप किसने प्रधानमंत्री देखना चाहोगे?
हाँ। <laughs> भाइयों के बतावा।
अच्छा अच्छा ताई, अपना नाम बताओ।
सुन, नाम पीछे बताऊंगी, नाम पीछे बताऊंगी।
अपना नाम बताओ। हाँ हाँ,
पहले तो इसने वहां लगा दे सीवर ने कती हुड्डा में, जब जानवर जब वोट देंगे जब ये सीवर वहां लग जाएगा।
अच्छा, हाँ। अच्छा, प्रधानमंत्री किसने बनाओगे?
किसने बनाओगे?
हाँ,
मोदी बनेगा वो तो।
मोदी बनेगा।
हाँ हाँ, बढ़िया लगा है।
अच्छा, मोदी बढ़िया लगे? क्यों?
क्यों?
बढ़िया काम कर रहे हैं।
बढ़िया काम करे।
बुढ़ियों की पेंशन बंद है।
हाँ। नाम क्या है आपका?
शालू खंडेलवाल।
शालू जी, साल 2024 में चुनाव होंगे, प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, आप प्रधानमंत्री किसे देखना चाहते हैं अगला?
मोदी जी को।
मोदी जी को।
मोदी जी बहुत अच्छे।
अच्छे लगते हैं आपको? क्या काम अच्छे लगते हैं उनके?
वो जो काम करते हैं वो सभी अच्छे लगते हैं हमें, जनता के लिए, देश के लिए जो भी करते हैं सब अच्छा लगता है उनका काम।
अच्छा अच्छा, अ, प्रदेश में भी चुनाव होंगे, haryana में भी मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल, वो कैसे लगते हैं?
काम तो बढ़िया करते हैं।
काम बढ़िया करते हैं।
हाँ।
अच्छा, आपके यहाँ विधायक आते हैं?
आते हैं कभी कभी।
कभी कभी आते हैं।
आते।
और सांसद?
सांसद भी आते हैं कभी कभी।
सांसद भी आते हैं। अच्छा, यहाँ की समस्याएं क्या हैं, क्या आपको लगता है क्या होना चाहिए?
यही है, आसपास कोई इधर कोई अच्छा सा हॉस्पिटल नहीं है।
अच्छा, ये वजीराबाद गांव में हैं आप, अ, तो यहाँ पे हॉस्पिटल नहीं है आसपास?
हाँ। हाँ, इधर पास में नहीं है कोई।
अच्छा अच्छा, आप एक महिला हैं, अ, तो महिला होने के नाते आपको किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, क्या चाहती हैं अपनी सरकार से?
हाँ, यही सब है। डेली नगर निगम वाले आने चाहिए यहाँ, ऐसे सीवर की समस्या है, ये दूर होनी चाहिए।
अच्छा
और ये कर्म सफाई कर्मचारी हैं, ये डेली नहीं आते, इनकी सफाई, ये रोड की सफाई वगैरह नहीं होती है, ये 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 सब दूर होने चाहिए।
अच्छा, ठीक है। आपका नाम क्या है?
उषा शर्मा।
उषा जी, आप बताओ, अ, 2024 में चुनाव होंगे, प्रधानमंत्री मोदी जी हैं अभी तो, तो 2024 में जब चुनाव होंगे किसे प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं?
नरेंद्र मोदी जी को।
अच्छे लगते हैं आपको?
यस।
क्या अच्छा लगता है उनमें?
वो बहुत अच्छे हैं, सबके लिए अच्छे करे। सबसे बड़ी बात है वो राम मंदिर लेके आए अपने इंडिया के अंदर इतने साल से, और बहुत अच्छे अच्छे उनको ट्रेन वगैरह कितने अच्छे चलाई है, वो बहुत अच्छे हैं।
मतलब विकास के काम अच्छे करवा रहे हैं।
हाँ, बहुत अच्छे करा रहे हैं।
अच्छा, प्रदेश में भी मुख्यमंत्री मनोहर लाल हैं, बीजेपी की सरकार है, प्रदेश में कैसी सरकार चाहते हैं आप?
बीजेपी चाहते हैं वापस, हम बीजेपी है।
एक बार फिर से तीसरी बार मुख्यमंत्री मनोहर लाल बने।
हाँ, बीजेपी चाहते हैं हम तो, बीजेपी है, बीजेपी को वोट देंगे।
अच्छा, विपक्ष ने भी एक गठबंधन बनाया है इंडिया के नाम से, वो कैसा है?
भैया इतना पता नहीं है मेरे को।
इतना नहीं पता। अच्छा, कोई बात नहीं। यहाँ सांसद विधायक आते हैं?
भैया मेरे को पता नहीं था।
पता नहीं। अच्छा, बस केंद्र में मोदी जी को एक बार फिर से देखना चाहते हैं।
हाँ ये भैया।
अच्छा, कोई क्षेत्र की समस्या बताना चाहते हो आप?
देखो यहाँ पे देखो भैया पार्क वगैरह बहुत है, बहुत गंदी वगैरह रहता है, पार्क वगैरह कभी सफाई नहीं रहते और ये गटर लाइन और सब खराब ही रहते हैं और इतनी साफ सफाई नहीं है यहाँ पे, यही प्रॉब्लम है।
आपका नाम क्या है?
अंजू शर्मा।
अंजू जी, आप बताओ 2024 में जब चुनाव होंगे तो कैसा माहौल लग रहा है आपको, किस पार्टी के पक्ष में माहौल लग रहा है?
नरेंद्र मोदी जी के बीजेपी के बारे में।
अच्छा, क्या अच्छा लगता है उनमें?
उनमें यही है जो देश में काम कर रहे हैं, विदेश में काम करते हैं, विदेश के में मतलब आज तक कोई प्रधानमंत्री ऐसे गया नहीं था जो प्रधानमंत्री आज का तक मतलब विदेश में भी अपने झंडे गाड़ के आ रहा है।
अच्छा, मतलब विकास के काम भी सही कर रहे हैं और देश की छवि भी अच्छी बना दी है।
बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा अच्छे छवि बनाई है उन्होंने, मतलब इतने पहले कभी किसी प्रधानमंत्री ने नहीं बनाई थी।
अच्छा, विपक्ष के बारे में क्या कहेंगे आप? विपक्ष ने इंडिया गठबंधन बनाया जो है।
विपक्ष का ज़्यादा नॉलेज नहीं है मुझे ऐसे।
हाँ।
हम्म,
अच्छा, यहाँ सांसद विधायक आते हैं सुनने कभी समस्या?
हम्म, कभी मैंने तो देखा नहीं है आज तक।
अच्छा, विधायक और सांसद नहीं आते हैं।
नहीं आते।
अच्छा, haryana सरकार के लिए भी चुनाव होंगे अगले साल 2024 में, मुख्यमंत्री मनोहर लाल हैं फिलहाल तो बीजेपी की सरकार है। अगले साल आप क्या चाहते हैं, haryana में सरकार यही बने फिर से?
बीजेपी बीजेपी आएगी।
अच्छा, तीसरी बार फिर से मुख्यमंत्री बने मनोहर लाल, अच्छा काम करते हैं।
हम उन्हीं को देखना चाहते हैं। हाँ जी, अच्छा काम करते हैं।
अच्छा, यहाँ कोई और क्षेत्र की समस्या आप बताना चाहें?
क्षेत्र की यही समस्या है कि जो से नगर निगम वाले आते हैं तो अच्छे से झाड़ू लगा के जाएं, अच्छे से सारा कूड़ा मतलब उठा के लेके जाना चाहिए उनको। वो एक्स्ट्रा कूड़ा नहीं उठाते हैं तो मतलब अच्छा नहीं लगता हमें भी, मतलब अच्छा नहीं लगता बोलना कि तुम लोग ये करो ये करो वो, मतलब फिर हमें समझाने लग जाते हैं कि क्या है।
मतलब साफ सफाई की व्यवस्था सही नहीं है।
से साफ सफाई तो होनी चाहिए। कई पॉलोथीन उड़ के जा रहे हैं, मतलब ये हम लोगों को भी थोड़ा ख्याल रखना चाहिए कि जैसे पॉलोथीन कोई चीज़ डाल लिया तो पॉलोथीन हम अपने घर को उठा के लेके जाएं, डस्टबिन में ही रखें मतलब उनको।
नाम बताओ जी अपना।
सुरेश कुमार है जी।
सुरेश जी, आपको क्या लग रहा है 2024 में जब चुनाव होंगे तो प्रधानमंत्री कौन बनेगा?
नरेंद्र मोदी जी।
एक बार फिर से नरेंद्र मोदी को देखें।
आज ही नरेंद्र मोदी देश के प्रति अच्छा काम कर रहे हैं नरेंद्र मोदी।
अच्छा, विपक्ष वाले गठ अच्छा, विपक्ष वालों ने गठबंधन बनाया इंडिया, उसका क्या होगा?
वो पहले जी, पहले वो तो
फेल है। अच्छा, haryana में किसे देखना चाहो मुख्यमंत्री?
खट्टर बनेगा वैसे देखा जाता क्या करें, अपने भूपेंद्र हुड्डा को मतलब मिलनी मिलनी चाहिए।
तीसरी बार एक बार फिर से। अच्छा अच्छा, यहाँ क्षेत्र की समस्याएं क्या हैं?
पानी की समस्या है जी, रोड की है, रोड बुरा हाल हो रहा है, पार्कों की कटिंग नहीं होती, घासों की समस्या ही समस्या है जी।
समस्याओं के समाधान नहीं हो पा रहा है।
नहीं जी, कोई कोई समाधान नहीं हो।
अच्छा, किससे उम्मीद है? कौन सी सरकार से उम्मीद है?
उम्मीद तो नहीं है जी, उम्मीद किसकी कराई?
अच्छा, उम्मीद ही नहीं है किसी से। चलो कोई बात नहीं, और भी हैं। आपका नाम क्या है?
सिंह।
राजेंद्र सिंह। आपको क्या लग रहा है 2024 में कैसा चुनावी माहौल है?
भाई चुनावी माहौल तो से दोनों का बराबर सा का लागे है, राहुल का मोदी का।
किस किस का? अच्छा,
और भाई बाकी इंडिया आगे बढ़ेगा।
इंडिया आगे बढ़ेगा।
हाँ हाँ, उम्मीद है।
इंडिया गठबंधन से आपको उम्मीद है? आपका नाम क्या है?
नरेश कुमारी।
नरेश जी, आपको क्या लगता है आ, क्या होगा 2024 के चुनाव में?
मैं तो इसकी जो अब है सीएम है तो उन्हीं को चाहूँ
मनोहर लाल को चाहते हैं आप?
ना, वो मतलब पीएम को, मोदी को।
मोदी। अच्छा, अच्छे लगते हैं।
हाँ, मोदी अच्छे काम कर रहे हैं। हाँ ठीक है, बहुत अच्छा हमें को लग।
अच्छा, लोकसभा चुनाव में आप कह रहे हैं कि मोदी जी एक बार फिर से प्रधानमंत्री बनने चाहिए, अच्छे लगते हैं।
हाँ, मोदी बेशक आ जाओ मोदी।
वो वो उनके कौन से कामकाज अच्छे लगते हैं आपको?
उनके सारे काम अच्छे कर रहे हैं, नई नई योजनाएं बना रहे हैं और देश को तरक्की की तरफ ले जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा, haryana में भी बीजेपी की सरकार है, तो दो बार से हुआ है बीजेपी की सरकार haryana में, तीसरी बार किसकी लग रही है, किसकी सरकार बनेगी?
अच्छा लगता हमें। haryana में हो सकता कांग्रेस की आ जाए, वो होनी तो चाहिए एक जैसी सरकार है तभी काम होएंगे हमारे, लेकिन इसकी कांग्रेस का लग रहा है haryana में तो।
मतलब कांग्रेस और बीजेपी में टक्कर हो सके।
हाँ, टक्कर हो सकती है भाई।
अच्छा, तो और ये जो यहाँ के आपके सांसद हैं, विधायक हैं, वो आते जाते हैं कभी, समस्याएं सुनते हैं आपकी?
देखो भाई, यो कहाँ समस्या सुन रहे, ऐसे तो नहीं तो रोड बना रहे यहाँ से, इतने गंदा है। देखो गुड़गांव में देख लो, टूट फूट सीवर है, उसकी ब्लॉकेज है, पानी की है, कुछ काम नहीं हो रहा उनसे।
नाम क्या है आपका?
विक्रम।
विक्रम जी, आपको क्या लग रहा है साल 2024 में कैसा चुनावी माहौल है यहाँ?
यार माहौल तो मेरे को लग नहीं रहा, अब जब इलेक्शन आएंगे तभी आएंगे सारे। डेढ़ महीना हो गया यहाँ पे ना रोड बनी और पानी पूछ लो, दिन महीने के कम से कम पंद्रह टैंकर मंगा रहे हैं तो वो काम चल रहा है, इतना टपका पानी का भी नहीं आ रहा है, बताओ।
अच्छा, किससे उम्मीद है आपको, ये काम कौन करेगा आपके?
भाई मेरे को तो कोई उम्मीद ना लग, लगना रही, ना मोदी से लग रही, ना, ना राहुल गांधी से लग रही।
किसी से उम्मीद नहीं है?
उम्मीद होती थी जब जो आएंगे यहाँ पे वो दस दिन के लिए ठीक कर देंगे, उसके बाद कोई उम्मीद नहीं है मेरे को। हाँ, पहले अभी यहाँ पे अध्यक्ष दुष हो गए, कोई नहीं पूछ रहा, और अब इलेक्शन आएंगे सारे यहाँ पे खड़े हो जाएंगे आगे वोट मांगने के लिए।
अच्छा, अभी देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, कैसा कामकाज लग रहा है उनका?
यार देखो, मोदी अकेला क्या कर लेगा, जो नीचे वाले हैं वो करे ना काम। मोदी बेचारा अपना काम कर ही रहा है, वो तो काम ठीक कर रहे हैं, जो दिक्कत है वो नीचे वालों की है ना, वो हर एक बंदे को देख नहीं सकता।
नहीं, वो वो ठीक कर रहे हैं काम? तो अगली बार किसे देखना चाह रहे हो प्रधानमंत्री?
भाई अब ऑप्शन तो कोई है नहीं हमारे पास, आएंगे तो मोदी जी।
अच्छा, विप, विपक्ष ने जो इंडिया गठबंधन बनाया उसमें कोई नेता लग रहा है आपको जो मोदी जी को टक्कर दे सके?
अभी जी जब इनके आएंगे ना इलेक्शन, वो जब सीएम वो पीएम का चेहरा रखेंगे तो सारे टूट लेंगे अलग अलग।
अच्छा, सारे टूट जाएंगे अलग अलग।
सारे सोच रहे हैं, ममता कहती है मैं बनूंगी, नीतीश बोलेगा मैं बनूंगा, शरद पवार कहता मैं बनूंगा।
अच्छा, haryana में क्या लग रहा है आपको, haryana में किस किस में टक्कर हो सकती है?
haryana में सर बीजेपी की हालत वैसे मेरे को ठीक लग नहीं रही, आगे का देखो
को, को किसकी हालत ठीक लग रही है?
ये सब मेरे को लग रहा है, पर यही है ऑप्शन कोई नहीं दिखेगा तो फिर बीजेपी और जेजेपी बन के बनवा तो लेगी सरकार, बट लेकिन वो वन साइड में नहीं होगी जैसे लास्ट टाइम थी वैसे नहीं होगा।
नाम क्या है जी आपका?
राकेश यादव नाम है जी।
राकेश जी, क्या लग रहा है आपको साल 2024 में चुनाव होंगे, कैसा माहौल है?
माहौल जी, आप 2024 एमपी के इलेक्शन की बात करें, मोदी जी बिल्कुल फर्स्ट क्लास।
क्या काम अच्छे लगते हैं उनके?
जो भी काम कराए हैं उसने पूरे विश्व में उन्होंने झंडा गाड़ दिया है, चांद तक झंडा गाड़ दिया उन्होंने। ये उनकी एक, यही एक पहचान होती है एक प्रधान की, कि देश के लिए, देश को कैसे आगे बढ़ाया जाए।
अच्छा, जो आपके क्षेत्र के सांसद हैं उनके बारे में क्या कहेंगे आप?
ठीक है, सांसद अपना काम कर रहे हैं, सांसद भी उसी हिसाब से करते हैं जैसे प्रधान उनको चाहते हैं, उनसे उम्मीद करते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं, उस हिसाब से वो भी काम कर रहे हैं, तभी देश आगे बढ़ रहा है।
अच्छा, यहाँ के विधायक आते जाते हैं आपके पास?
हाँ, ऐसा देखो, ऐसा है जी, एक स्टेट की सरकार की अलग बात होती है। अभी आप 2024 की बात कर रहे थे, मैं उस पर बात कर रहा था। स्टेट की अलग पॉलिसीज होती हैं, अलग हिसाब से काम होता है। विधायक अपने विधायिका के लिए, विधायक के लिए वो अलग काम करते हैं, और जब ऊपर सेंटर की बात होती है तो वो फिर अलग है।
अच्छा, यहाँ प्रदेश में भी बीजेपी की सरकार है, दो टर्म हो गए हैं, तो इस बार क्या लग रहा है 2024 में कैसा रहेगा माहौल?
तो 2024 में आप स्टेट प्रदेश की बात कर रहे हैं, हाँ, तो प्रदेश वो डबल इंजन की सरकार तो है ही, उसका असर तो रहता ही है। बाकी ठीक है, आप
वैसे सरकार काम काज कैसा है सरकार का?
ठीक है, काम ओवरऑल ठीक है, बट कुछ कुछ फील्ड में, डिपार्टमेंट में यदि और ध्यान दिया जाए तो और अच्छा हो सकता है।
नाम नाम क्या है आपका?
नाम कुलदीप है भाई।
कुलदीप जी, आपको क्या लग रहा है साल 2024 में चुनावी माहौल कैसा है क्षेत्र में?
भाई क्षेत्र में माहौल तो अभी डामाडोल है,
अच्छा, डामाडोल है। अच्छा, केंद्र में सरकार है बीजेपी की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, कैसे लगते हैं आप?
बहुत बढ़िया।
बढ़िया लगते हैं। 2024 में परिवर्तन देखना चाहते हैं कुछ, या एक बार फिर से उन्हीं को प्रधानमंत्री?
नहीं, मोदी
मोदी। अच्छा, विपक्ष ने गठबंधन बनाया इंडिया, वो कैसा लग रहा है?
महाबेकार,
महाबेकार। अच्छा, विपक्ष में कोई नेता ऐसा नहीं जो मोदी जी का विकल्प हो?
कोई भी नहीं है एक भी।
कोई भी नहीं है। अच्छा, आ, सांसद कैसे हैं आप?
सांसद
रावेंद्रजीत सिंह है,
बस काम चलाऊ।
काम चलाओ। अच्छा, विधायक कैसे हैं सुधीर सिंगला?
सुधीर सिंगला जब कोई फंक्शन होवे या कोई उजर खाइए जब भी दिखाई दे, उससे पहले कोई काम नहीं।
अच्छा, कोई काम नहीं। प्रदेश में क्या माहौल रहेगा, प्रदेश में जब चुनाव होंगे विधानसभा के तो कैसा माहौल रहेगा, किन किन पार्टियों में टक्कर देख रहे हैं?
भाई टक्कर तो बीजेपी और कांग्रेस की रहनी है, पर अब ये हुड्डा हटा दिया तो डामाडोल होगा कांग्रेस का। तो ये सुनने में आ रहा है कि हुड्डा को अलग कर दिया है, सैलजा और अपना कौन सा वो सुरजेवाला इनको बना दिया, इनकी तो गिनती नहीं है कहीं दोनों की, ये जीरो है।
अच्छा, तो फिर एक बार फिर से मतलब बीजेपी की सरकार आ सकती है haryana में,
हाँ, चांस तो है
चांस है। अच्छा, कोई क्षेत्र के मुद्दे आप बताना चाहते हैं?
भाई। क्षेत्र के मुद्दे तो हमारे बहुत है, पानी आता नहीं यहाँ, कोई सुनाई नहीं। और गंद देखो सेक्टर में आप, बेउनमाना है, ना कोई केयर है ना कुछ है। जहाँ कहते हैं कि भाई यहाँ काम होना है, वो काम होता नहीं है।
नाम क्या है जी आप?
रामनिवास।
रामनिवास जी, आपको क्या लग रहा है 2024 में कैसा चुनावी माहौल है यहाँ?
यहाँ का माहौल थोड़ा मिला जुला रहेगा। haryana में तो मिला जुला की गवर्नमेंट की चांसेस ज़्यादा हैं, किसी एक पार्टी को बहुमत आना मुश्किल लगता है।
अच्छा, और केंद्र में?
केंद्र में शायद मोदी जी ले जाएंगे, एक बार भी फिर ले जाएंगे।
मोदी जी तीसरी बार रिपीट करेंगे।
हाँ, क्योंकि जो विरोधी दल है, विपोजिशन है, उनमें कोई ऐसा नेता नहीं है जो देश को चला सके। आप बंदर गाड़ी के ऊपर बंदरों को बैठा दो, लेकिन उनको आती नहीं ना गाड़ी चलानी। तो ऐसे बहुत सारे जो हैं अपने आप को प्राइम प्राइम मिनिस्टर का दावेदार समझते हैं, लेकिन वो उनमें कैलिबर ऐसा अभी है नहीं अभी देश को वो चला सके। तो मोदी जी में वो तो है, पर लेकिन मोदी जी को भी अपना कुछ बहुत सारी सुधार करने की ज़रूरत है। खाली बातों से भी काम नहीं चलता, कुछ करके भी दिखाना पड़ेगा, तभी ये होगा। हमारी जो इकोनॉमी की बात होती है, भाई थर्ड इकोनॉमी हो जाएगी इसमें, तो इकोनॉमी होगी कैसे? लोगों को रोज़गार मिलेगा तभी होगी ना, लोगों के पास पैसा आएगा तभी होगी। तो अभी रोज़गार की बहुत कमी है।
अभी तक का कामकाज कैसा है पीएम मोदी का?
वैसे कुल मिलाकर के हम पूरे दुनिया के परिप्रेक्ष्य में देखें तो अच्छा काम, बढ़िया। भारत का नाम भी हुआ, हर जगह हुआ है। रक्षा के क्षेत्र में भी ये काफ़ी काम कर रहे हैं, विज्ञान के क्षेत्र में काफ़ी किया है, इसरो को बढ़ावा दिया है। आप चांद पे पहुँचे हैं, दुनिया में पहला नाम हो गया। आप चांद की ऐसी तस्वीरें आ रही हैं दुनिया में किसी के पास नहीं है जो इंडिया के पास है। तो काम तो अच्छा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा और ध्यान देना पड़ेगा,
और सुधार करना पड़ेगा। जब haryana में विधानसभा के चुनाव होंगे, कौन कौन सी पार्टी में टक्कर देख रहे हैं आप?
मेन मुख्य तो कांग्रेस और बीजेपी ही है, पर लेकिन दूसरी पार्टियां हैं जैसे वो जन जनशक्ति पार्टी वगैरह, जो जेजेपी वगैरह है, तो उनकी भी कुछ सीटें आएंगी, कुछ थोड़ा बहुत ये, इसलिए ये तो फिर आपस में तालमेल करके जैसे आप सरकार बना ली, आगे भी कोशिश करेंगे। पर मेरे हिसाब से ऐसा लगता है कि शायद बहुमत किसी पार्टी को ना आए।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम पी एस वर्मा है।
P S Verma. अच्छा, आप ये बताओ 2024 में कैसा चुनावी माहौल है यहाँ?
अभी कुछ नहीं कह सकते, अभी भाग रहे चारों तरफ, स्टेटों वाले भाग रहे, राजस्थान वाले भाग रहे, मध्य प्रदेश वाले भाग रहे, तो अभी पक्का नहीं कह सकते, कुछ भी नहीं कह सकते अभी पक्का।
अभी कुछ भी नहीं कह सकते,
haryana का है, haryana में बीजेपी को थोड़ा खतरा है,
खतरा है। और केंद्र में?
केंद्र में आएगी।
केंद्र में मोदी जी एक बार फिर से।
हाँ, केंद्र में आएगी। मोदी, जब तो मैंने बता दिया, मोदी के ऊपर डिपेंड है। एक आदमी है जो इस कंट्री चल रही है।
मोदी जी का कामकाज कैसा लगता है वैसे आपको?
कामकाज मोदी जी का ठीक है, एक आधा ये है कि थोड़े वो प्रेफरेंस देते गुजरात वाले कैडर को, बस।
अच्छा, विपक्षी गठबंधन है इंडिया, उससे कोई उम्मीद है आपको?
हैं?
विपक्षों ने, विपक्षी दलों ने गठबंधन बनाया इंडिया।
वो मैं बिलीव नहीं करता, ना बनेगा वो।
अच्छा।
नीतीश कुमार भी कोशिश कर रहा है, बनर्जी भी कोशिश कर रही है, राहुल भी कोशिश कर रहा है, सब ये एक छट्टे के बट्टे हैं, कुछ नहीं चलेगा इनका, फेल हो जाएंगे।
अच्छा, haryana की अगर मैं बात करूं, haryana में मुख्यमंत्री मनोहर लाल डबल इंजन की सरकार है।
ईमानदार है वो, उसके जैसे आदित्यनाथ है वो है, आदित्यनाथ ज़रा थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है क्योंकि वो यूपी का, आदित्यनाथ के साथ मनोहर खट्टर का मुकाबला नहीं हो सकता। वैसे आदमी शरीफ है, ईमानदार है, कोई कुछ नहीं, ठीक है।
अच्छा, haryana में किस किस में टक्कर देख रहे हो जब चुनाव होंगे?
haryana में तो बस कांग्रेस की हो सकती है, कांग्रेस की बीजेपी की है, कांग्रेस बीजेपी की है टक्कर, बस।
टक्कर रहेगी। अच्छा, ज्यादा चांस किसके हैं वैसे जीतने के?
ज़्यादा चांस तो बीजेपी की है।
बीजेपी के।
हाँ।
नाम क्या है जी आपका?
श्री भगवान।
श्री भगवान जी, 2024 का कैसा चुनावी माहौल है यहाँ?
माहौल बढ़िया है मोदी का।
मोदी का। अच्छा, केंद्र में एक बार फिर से आप मोदी को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं।
बिल्कुल मोदी आएगा,
अच्छा, विपक्ष ने एक गठबंधन बनाया इंडिया, कोई मतलब नहीं है।
उसका कोई मतलब नहीं है ना।
अच्छा, और जो बात करें अगर मोदी जी के कामकाज की, कैसा कामकाज कर रहे हैं?
मोदी जी बहुत बढ़िया,
कौन से काम उनके ज़्यादा अच्छे लगते
सारे बढ़िया है, एक भी काम कोई बता दे उसका जो खराब हो।
हैं? अच्छा अच्छा, आपके जो सांसद हैं उनके बारे में क्या कहेंगे आप?
सांसद ठीक बढ़िया आदमी, ईमानदार आदमी।
अच्छा, वैसे कामकाज करवा रहे हैं क्षेत्र में?
हाँ, काम काज बढ़िया, जो जो काम जो जाता है अपनी फरियाद लेके उसका होता है।
अच्छा, और जो विधायक हैं उनके बारे में क्या कहेंगे?
विधायक बढ़िया है, ईमानदार आदमी है, बढ़िया पढ़ा लिखा है, एडवोकेट है।
अच्छा अच्छा, haryana में भी अगले साल चुनाव होने हैं, दो बार से तो बीजेपी की ही सरकार है, कैसा कामकाज है?
काम काज ठीक है भाई।
वैसे मुख्यमंत्री मनोहर लाल के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
भाई मनोहर लाल ईमानदार आदमी है,
अच्छा, 2024 में जब चुनाव होंगे विधानसभा के, तो क्या लग रहा है एक बार फिर से बीजेपी की सरकार बनेगी haryana में?
बहुत भारी टक्कर है।
भारी टक्कर है।
हाँ, कांग्रेस की गैल है।
किसके साथ? कांग्रेस की सरकार के चांस बनने के ज्यादा हैं या बीजेपी के?
भाई देखो इनकी दोनों की टक्कर है।
अच्छा, चुनाव में मुद्दे क्या रहेंगे यहाँ?
मुद्दे कुछ नहीं, यहाँ तो सब अपने मौज मस्ती से रह रहे हैं अपना आराम से। यहाँ मुद्दे क्या है, यहाँ सरकार से क्या लेना देना है, यहाँ तो अपने सब इंजॉय ले रहे हैं अपना आराम से,
बस पार्टी को देख के, उम्मीदवार को देख के वैसे वोट।
उम्मीदवार को पार्टी को देख के।
नाम क्या आपका?
पंकज यादव।
पंकज जी, आपको क्या लग रहा है चुनावी माहौल कैसा है 2024 में?
चुनावी माहौल दोनों में बहुत ज़बरदस्त कंपटीशन है, कांग्रेस में भी और बीजेपी में भी।
अच्छा, केंद्र में मोदी जी की सरकार है, फिलहाल बीजेपी की सरकार है, मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, तो एक बार फिर से मोदी जी प्रधानमंत्री बन सकते?
बिल्कुल बनेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं, बिल्कुल।
अच्छा, विपक्ष का जो गठबंधन इंडिया, उसमें उसके बारे में क्या रुझान है?
उसमें यह है कि जी वो लोग अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं मोदी जी को हराने की, लेकिन किसी को भी इतना उनके ऊपर मतलब विश्वास ही ये नहीं जनरेट हो पा रहा है कि भाई हम लोग उनको किस वजह से बनाएं। एक मोदी को सिर्फ हराने के एक मुद्दा बनाया है उन्होंने, वो एक मुद्दा कोई भी नहीं, मुद्दा नहीं है। अगर आपने डेवलपमेंट करनी है, काम करना है, कोई प्रॉपर मुद्दा हो तो तो अगर वो इंडिया उस चीज़ के साथ में आती है तो तो कोई उसकी भी बात सुनने के लिए तैयार है, वरना इसके लिए कोई बात नहीं।
अच्छा, haryana में क्या लग रहा है आपको? haryana में भी बीजेपी की सरकार है, कैसा रहेगा चुनाव में?
चुनाव में haryana की सरकार के में उसमें भी कंपटीशन रहेगा, ठीक है।
बीजेपी की सरकार डबल इंजन की सरकार चल रही है प्रदेश में, मुख्यमंत्री मनोहर लाल हैं, कैसा कामकाज है उनका?
मनोहर लाल जी सिर्फ एक, सबके पास एक ही जवाब है इस चीज़ के लिए कि भाई ईमानदार आदमी है।
एक बार फिर से मतलब बीजेपी रिपीट कर वैसे किसमें टक्कर देख रहे हैं?
हाँ, रिपीट कर सकते। वही कांग्रेस और बीजेपी में ही, हाँ, उन्हीं दोनों।
तो यहाँ क्षेत्र के लोगों को आपने सुना, उनकी राय सुनी कि 2024 में जो लोकसभा और विधानसभा के चुनाव होंगे तब इनका क्या कुछ उन चुनाव को लेकर के मूड रहने वाला है, वो हमने जानने की कोशिश की है। कैमरामैन जेडी के साथ मैं हितेंद्र, haryana news, गुरुग्राम।